नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपके अपने चैनल VWIC में और सबी वीवर्स का एक बार फिर हर्देख हर्दे का वीनन्दन है स्वागत है दोस्तों हम जानते हैं कि मद्द प्रदेश की जो सिक्षा व्यवस्ता है वह काफी हद तक चर्मरा चुकी है लंबे समय से सिक्षक जहां पर अपनी जॉइनिंग का इंतजार कर रहे हैं वहीं पर गवर्मेंट OBC आरक्षन का बहाना बना करके निरंतर उनकी न्युक्ति टालती जा रही है और अब दोस्तों इसकी जो भरपाई पूरी करने की युजना गवर्मेंट की है वो है अतीती सिक्षकों के भरती से सम्मदित हमने दोस्तों देखा कि पूर में आर्डर आ चुका है कि अतीती सिक्षकों की भरती मद्द प्रदेश के सभी विद्यालायों में की जाना है और जो की अलग-अलग विश्यों से सम्मदित रहेगी तो आज हम इसी के सम्मद में बात करने वाले हैं कि इसकूलों में अतीती सिक्षकों की नियुक्ती कैसे की जाएगी उसकी प्रक्रिया क्या रहेगी और साथ में ही उसके नियमबा शर्तें क्या रहने वाली है तो दोस्तों इससे पहले हम पूरी डिटेल में बात करें तो हम देख लें कि अविहाल ही में नवी और बारवी तक की कक्षाएं लग रही है और प्रात्मिक और मादमिक इसकूलों को भी जल्द ही खोला जाना है जैसा कि आदिश दिया गया है तो शासा निस्तर को निर्दिश दे दिये गए हैं कि ये प्रक्रिया पूरी करके 17 सितंबर तक हाल में अतीति सिक्षकों को जॉइन कराया जाए अब दोस्तों ऐसी इस्थिति में एक सितंबर से प्रात्मिक और मादमिक स्कूल खुलने के आदेश तो हो गए लेकिन पिछले कई साल से सिक्षकों की भरती नहीं होने के कारण कई स्कूल ऐसे हैं जहां सिक्षकों की अभी भी कमी बनी हुई है और यही बज़े है कि लोग सिक्षना संचाल नाला याने की DPI ने प्रात्मिक और मादमिक स्कूलों में अतीति सिक्षकों की भरती करने का निर्ने लिया है तो विदित हो कि पिछले साल कोरोना के कारण स्कूल बंद रहे और इस प्रकार से भरती की प्रक्रिया जो है वह नहीं हो पाई और अब जो है फिर से स्टार्ट कर दी गई है अतीति सिक्षकों की भरती प्रक्रिया तो अब आईए जानते हैं कि इस भरती में किस प्रकार से सिक्षकों को लिया जाना है तो दोस्तों सबसे पहली शर्ट इसमें ये है कि जो पूर्व में कारण सिक्षक हैं उनको ही वरीता दी जाएगी यानि कि उनको प्रफरेंस दिय जाएगा तो अतीती सिख्षकों की भरती में पूर्व में विद्यालाय में पढ़ा चुके सिख्षकों को ही वरिता दी जाने का प्रावदान किया गया है प्राचारियों को सबसे पहले ऐसे सिख्षकों को ही आमंत्रित करना होगा यदि ऐसे सिख्षक अब उस विद्यालाय म उसके बारे में हम बात कर लेते हैं कि क्या प्रोसेस रहने वाली है तो दोस्तों 31 अगस्त तक आमंत्रण मंगाए गए थे आविदन मंगाए गए थे और ये एजुकेशन पूर्डर पर सभी ने प्रक्रिया पूरी कर ली होगी तो आईए बढ़ते हैं अगली स्टेप की ओर कि अब आगे क्या होगा तो दोस्तों आविदन के बाद में बरीता क्रम देखा जाएगा यानि मेरिट लिस्ट देखी जाएगी और उसके आधार पर सिक्षक की असेमेती पर एक सितमबर तक उससे लिखित में लेकर अविलेक संदारित करना है जैसा मैंने बताया कि जो इच्चुक नहीं है तो उन विद्यालाय में आमंत्रित करना और ये होगा दो सितमबर तक क्लियर उसके बाद में विद्यालाय द्वारा आमंत्रित अतीती सिक्षकों की जानकारी 11 सितमबर तक संकुल प्राचारे को प्रेशित करना और संकुल प्राचारे द्वारा 17 सितमबर तक अतीती सिक्षकों को जोईन कराना है तो दोस्तों ये विलकुल एक complete procedure चल रही है जिसमें की अंतता 17 सितंबर 2021 तक 38 सिख्षक जो की प्रात्मिक विद्यालाए माध्मिक विद्यालाए और अपने विश्यों से संबन्दित हैं तो उनकी जोईनिंग करवाली जाएगी और दोस्तों जहां तक 40 सिख्षकों का सवाल है तो ये डिपेंड करेगा कि OBC आरक्षन का केस क्या निकल करके आता है उसी के हिसाब से आगे कारिवाई की जाएगी तो दोस्तों ये एक जानकारी थी और मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद जैहिंद जैभारत